हाई फ्रेंस वेल्कम रे चैनल लेजी वाइफ रील्ड आज हम बनाने वाल हैं स्रीम इन मस्टर्ड ग्रेवी विल्क आर डी और पार जए लिए पहले हमित स्रीम में श्रीम इन मंस्टर larger बनांत पहले हम स्रीम फ्लेवर बहुत अच्छा देता है अब पैन में हम धीरे-धीरे करके स्ट्रीम को रखेंगे स्ट्रीय फ्राइ करने के लिए इंडिया में ओडिसा का एक स्टेट है जिसमें स्ट्रीम का हम लोग चिंगुडी बोलते हैं यह एक डेश का नाम है जिसका फ्लेवर बहुत करलन जी का में उत्वाश्ट कर देंगे उसके पर हम जिन्जर गालिक पेस्ट बालेंगे जिनजर गालिक पेस्ट को अच्छे से स्टीय कीजिए ताकि उसका ज्ण। रॉष स्मेल है उचला जाए अ उसके बार हम दूसरे तरफ पैन को देखेंगे और गश्यस फ्लिप करें तरहांगे उसको अच्छे से स्टीर फ्राइट स्रीम कराएंगे ताकि आपको स्टीर करते वाइपको इसका कलर चींज का पता चलेगा अब आप कलर देख रहें कितना सुन्दर सा कलर अभी चेंज हो रहा है अब दूसरे तरफ हम कडाई में जो जिंजर काली पेश ले तो उसमें लाल मिच का पाउडर डालेंगे और उसको अच्छे से स्टीर करेंगे अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे उसका अच्छे से स्टीर करेंगे इतना मसाले को भूलेंगे उसका फ्लेवर अच्छा आएगा अब हम फ्राइट ओनियेट पेश डालेंगे यह मेरे घर का बना हुआ है इससे टाइम बहुत कंब जाता है अब हम टॉमाटू पेस्ट डालेंगे और अच्छा से ब्हुनेंगे salt स्वाध अनुसार डाली और अच्छा से बुन का जिटनी अच्छा ब्हुनी ऊसका इब अच्छा आएगा is यह हमाल मेरा हो मीट 灯 गरम मसाला है जो मेरे घे कारी में डालती हूं और मेर बहुत जब्छाव इसकराए generate बोर्च करूँगी अब मसाले को अच्छे से बुनेंगे अच्छी से बुनने के बाद हम जो स्ट्रीय फ्राइट स्रीम किये थे उसको हम डालेंगे कडाई में उस कचे से साथे करेंगे कि जितना मसाले को भूनेंगे उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा अब मैं पानी आइड की हूँ तो मुझे ज्यादा कंसिस्टेशनी अच्छा लगता है तो मैं तो ज्यादा पानी आइड की हूँ आप अपनी मान पसंद कर डाल सकते हैं अब मैं स्लीट हुआ मिर्ची डाली हूँ चॉप टॉमाटोस उसके बार यह हमार में इंग्रीडियन्ट है मस्टेट पीस जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके उसका रेसी भी मिल जाएगा आउस दर चेक कर सकते हैं अब मैं इसको अच्छे से स्वाथी करके में इसको अच्छे से लीट बहा दूंगी फिफ्टें मिनिट्स के अब मैं लीट खोलूंगी आप देखिए इसका अच्छा उबाल भी आ रहा है और स्मेल बहुत इसका बढ़िया है मैं लीट लगाऊंगी फॉर मोर फाइब मिनिट्स अब देखिए स्रीम इन मस्टेड ग्रेवी तयार हो चुका है आप इसको होट स्टीम राइस के साथ सर कीजिए मेरा रेसीपी को ट्राइ कीजिए डोंट फॉर्गेट तू सब्सक्राइब मैं चानल लाइक शेर और प्रेस दा बैल आइकन फॉर दे न्यू आपडेट्स तो चलिए नेक्स टाइम मिलते हैं विट न्यू रेसीपी न्यू झाल